हेलो बच्चों आज हम पढ़ेंगे Class 6 Maths NCRT Chapter 1 Knowing Our Numbers की Summary Summary का मतलब कि हमने अभी तक जो भी content पढ़ा है उसको हम एक बारी फिर से revise कर लेंगे पेज 1-11 मैंने यहाँ पर mention किया है इस पेज के अंदर जितने भी NCRT के concepts मैंने आपको पढ़ाएं है उनको एक एक करके मैं आपको Summary की form में revise करा रही हूँ ताकि आपको exercise करने से पहले सारे concepts अच्छी तरह से clear हो जाएं आप इस वीडियो को पूरा देखेगा तो आपको फिर से सारे concepts revise हो जाएंगे याद आ जाएंगे और आगे questions करने में असानी रहेगी तो चलिए शुरू करते हैं greatest number बचों हमने पढ़ा था greatest number क्या होता है number जो सबसे बड़ा है greatest number इसको मैं आपको एक example से समझाती हूँ हमने चार डिजिट के चार number ले लिए 5021, 5210, 4999, and 5211 यह हमने चार डिजिट के ले लिए और हमने criteria पढ़ा था दो criteria पढ़े थे पहला कि हम number of digits count करें कि number बड़ा है कि छोटा है किसी में दो डिजिट हो सकते हैं किसी में तीन डिजिट हो सकते हैं किसी में चार हो सकते हैं किसी में पांच हो सकते हैं उससे हम पता लगा लेते हैं कि 3 डिजिट वाला नंबर 2 डिजिट वाले से बड़ा है जैसे कि 453 जो है वो 35 से बड़ा है क्योंकि इसमें 3 डिजिट है और इसमें 2 डिजिट है मगर अब यहाँ पर क्या है यहाँ पर 4 डिजिट है तो 4 डिजिट के अंदर कैसे पता लगाएंगे उसकी प्लेस वैल्यू से अब देखो चारों नंबर 4 डिजिट के 1000 प्लेस तक जा रहे हैं तो अब हम क्या करेंगे 1000 प्लेस पे जो डिजिट होगा उससे पता लगाएंगे कि नंबर कितना बड़ा है अब यहाँ भी 5 है यहाँ भी 5 है और यहाँ भी 5 है और यहाँ पर 4 है तो इसका मतलब यह वाला नंबर तो बड़ा होई नहीं सकता एक्स्क्लूट हो गया अब बचा इन तीनों में से इन तीनों को फिर से दुबारा लिख लेते हैं 5021-5210-5211 अब पहला place value 1000 की तो हमने check कर लिए अब हम next पे चले जाएंगे 100 की place value पे अब 100 की place value पे यहाँ पे 0 है यहाँ पे 2 है यहाँ पे 2 है तो 0 तो 2 से छोटा है इसलिए यह वाला नंबर भी निकल गया बड़ा नहीं हो सकता बचे यह दो नंबर फिर से इनको लिख लेते हैं 5510 5011 अब इन दोनों में से भड़ा कॉन सा है देखेंगे यह दिजिट और यह दिजिट चेक कर चुके है यह दिजिट और यह दिजिट पिं चेक कर चुके अब आ जाएंगे यह 10th place पे, यहां पे भी 1 है और यहां पे भी 1 है, तो कैसे पता लगाएंगे, next digit पे चले जाएंगे, unit place पे, यहां देखो, यहां 0 है unit पे, और यहां 1 है unit पे, तो 0 और 1 में से कौन सा बढ़ा हुआ, 1, इसलिए यह वाला number सबसे greatest हो गया, तो इस तरह से हम अगर number of digit same है, तो यह criteria लगाके निकाल लेते हैं, और अगर number of digits different है, तो जिसमें सबसे जादा number of digit होंगे, वो सबसे greatest number होगा, चलिए, next concept समझाती हैं, अब देखो बच्चों, smallest number लेने के लिए हमने फिर से 4 digit ले लिए, और कुछ पहले के जैसा मिलता जुलता number है, पर तो unit 10,000,000 का concept, unit 10,000,000, unit 10,000,000, unit 10,000,000, unit 10,000,000, unit 10,000,000, unit 10,000,000, चार होई, नमबर 4 digit के हैं और 1000 place तक जा रहे हैं, तो चेक करेंगे पहले यहां भी 5 है, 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 और यहां भी 5 है, तो next place value पे चलिए जाएंगे, 100 की place value यहाँ पे 0 है, यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 6 है, यहाँ पे 8 है, तो देखिए बच्चों में पहले ही मिल गया कि 100 प्लेस पे 0 मिल गया, तो इसका मतलब 100 प्लेस पे जो 0 है वो इस सबसे छोटा नमबर होगा, तो 5021 जो है वो सबसे smallest नमबर है, बाकी सारे सबसे next उससे बड़े बड़े नमबर है, तो 5021 सबसे smallest नमबर होगा, तो इस तरह से हम digits को count करके unit 10, 100, 1000, 10,000 की place value तब greatest and smallest नमबर निकाल लेते हैं, अब देखो बच्चों, third point है ascending order, यह भी मैंने अपनी पिछली YouTube में बहुत असान तरीके से आपको समझाया है, कि ascending order क्या होता है, छोटे से आपको एक दूसरे different example से समझाती हूँ, suppose हमने लोगों का weight चेक किया kg में, kg में weight निकाला हमने 5 या 6 लोगों का और उसको हमने pen down कर लिया, note down कर लिया, कि कितना weight है, 42 kg, 50 kg, 85 kg, 20 kg, 30 kg, हमने 5 लोगों का weight निकाल लिया, अब हमें इस pattern को ascending order में लगाना है, छोटे से बड़ा, तो अब देखो, दोनों 2 digits के हैं, तो वोई criteria लगाएंगे, छोटे से बड़ा, unit 10, unit 10, unit 10, unit 10, unit 10, तो 10th place पे यहां 4 है, यहां 5 है, यह 8 है, यह 2 है, यह 3 है, तो देखो, पहले ही हमें 2 मिल गया, इसका मतलब, यह number सबसे छोटा है, 20 kg, उसके बाद next, यहां 3 मिला है, बाकी सब में इससे बड़े digit है, तो next बड़ा number हो गया 30 kg, उससे बड़ा यहां 4 मिला है, देखो, तो यह हो गया 42 kg, उससे बड़ा यहां 5 मिला है, तो उससे बड़ा हो गया 50 kg, और सबसे ज़्यादा बड़ा weight कौन सा हो गया 85 kg, तो यह हो गय चलिए next concept revise करते हैं descending order ये भी मैंने अपनी पिछली यूट्यूब में बहुत ही detail में और बहुत ही असान तरीके से समझाया था कि descending order क्या होता है अब यहाँ पे आपको एक और example different example लेके समझा देती हूं suppose हमने अलग-अलग population लेजी states की अलग-अलग states है हमारे इंडिया में उनकी population लेदी हमने numbers में suppose in lakhs लेदी तो हमने वो number को note down कर दिया किसी state में इतनी population है किसी state में इतनी population है किसी state में इतनी population है तो यह सब states की population लाक में है तो उसको हमने लिख लिया तो अब कैसे लगाएंगे descending order मतलब बड़े से छोटा d for descending, d for decreasing unit 10, 100,000, 10,000, lakh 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 अब देखो यहाँ 6 है, यहाँ 9 है, यहाँ 1 है, यहाँ 1 है तो इसका मतलब सबसे छोटा कौन सा होगा, इन दोनों में से ही होगा वो सबसे last में आएगा, तो descending में सबसे बड़ा पहले लिखेंगे बड़ा है, तो और सबसे छोटा नमबर कौन सा है यह, तो बड़े से शुरू करके हम सबसे छोटे तक गए, उसको हमने descending order कहा, चलिए, next concept revise करते हैं, concept of 10,000, यह भी मैंने बहुत अच्छे से explain किया था अपनी पिछली YouTube में कि 10,000 का concept कैसे आएगा, जब हम greatest one digit number में one add किया, तो हमार को next smallest two digit number मिल गया, उसके बाद next greatest two digit number में one add किया, तो smallest three digit number मिल गया, greatest three digit number में one add किया, तो smallest four digit number मिल गया, इसी तरह से greatest four digit number में one add किया, तो हमार को smallest five digit number मिल गया, जो की है 10,000, और यह है smallest five digit number, तो यह है बच्चों, 10,000 का concept, और इसका अगर हमें कोई number दिया हो, तो कैसे दिया होगा, suppose 8, 2, 4, 0, 1, कोई ऐसे number दिया है, तो यह 10,000 तक है, कैसे, unit 10, 100,000, 10,000, तो यह हो गया, 10,000 का concept, next concept है बच्चों, place value, अभी हमने फिर दुबारा से पढ़ी ही लिया है, कि place value क्या होती है, अब उन्होंने place value को थोड़ा expand किया था इसमें, example से आपको समझाती हूं, 278 एक number है, इसको हम place value तब कैसे expand करेंगे, देखे, unit 10, 100, तो यह number 100 तक जा रहा है, इसका मतलब यह 200 है, 10s place पे 70 है, और unit place पे 8 है, यह इस तरह से हम इसको bifurcate करके लिख सकते हैं, अब आप देखो, अगर आप यहाँ पे verify करो, 200 में 70 और 8 add करो, तो क्या आएगा, 8, 7, 2, क्योंकि 0 प्लस 8 कितना होता है, 8, तो देखो 278 आ गया, अब इसको और further उन्होंने एक्सपैंड किया है, कि यह कैसे लिख सकते है, 2 into 100, प्लस 70 को कैसे लि सकते है, 8 into 1, तो इसका मतलब यह 100 के प्लेस पे है, 2, 10 के प्लेस पे 7 है, और 1 के प्लेस पे 8 है, एक और बड़े डिजिट का example ले लेते हैं, suppose 8, 9, 6, 4, 3, 0, अब यह कहां तक जा रहा है, unit 10, 100, 1000, 10,000, lakh, lakh तक जा रहा है, कैसे bifurcate करेंगे, 8 into 50, 1,00, प्लस 10,000 तक है, 9 into 10,000, प्लस 6 into 1000, प्लस 4 into 100, प्लस 3 into 10, प्लस 0 into 1, यह देखिए, lakh के प्लेस पे 8 है, 10,000 के प्लेस पे 9 है, 1000 के प्लेस पे 6 है, 100 के प्लेस पे 4 है, 10 के प्लेस पे 3 है, और 1 के और unit के प्लेस पे 0 है, इसलिए हमने इसको ऐसे लिखा है, तो यह clear हो गया बच्चों कि कौन सा डिजिट जो है, नमबर जो है, वो कौन से प्लेस पे है, नेक्स्ट कंसेप्ट है बच्चों, रीड दा नमबर, अगर आपको नमबर दिया जाए, कि इसको रीड करिए, वर्ड की फॉर्म है, तो कैसे रीड करेंगे, फिर से वोई कंसेप्ट लगाएंगे, unit 10, 100,000, 10,000, तो इसका मतलब यह नमबर 10,000 तक जा रहा है, 1000 में दो नमबर है, तो यह क्या बन जाएगा, 29,000, 100 पे तो 0 है, तो कुछ नहीं आएगा, 10s के प्लेस पे है 8, और unit प्लेस पे है 8, तो 29,000, 88, तो इस तरह से बच्चों इसको आगे बाइफर्केट करके हम वर्ड की फॉर्म में लिखेंगे, देखो बच्चों, next concept था, concept of 1,00, मैंने आपको बताया था, 1,00 में 5 zeros होती है, और यह आया कैसे, greatest 5-digit number में 1 add करेंगे, तो हमार को next smallest 6-digit number मिल जाएगा, जो की क्या है 1,00, इसी तरह से 10,00, का concept कैसे आएगा, जब greatest 6-digit number में 1 add करेंगे, तो हमार को 10,00, मिल जाएगा, तो यह था, 100,00, और 10,00, का concept, इसी तरह से, करोड का concept क्या है, वो भी आपको याद होगा, कि करोड में मैंने आपको बताया था, कितने 0 होते है, 7, 3, 4, 5, 6, 7, यह है 1, करोड, तो 1 करोड कैसे आएगा, जब हम greatest 7-digit number में 1 add कर देंगे, तो हमार को next 8-digit number मिल जाएगा, जो की है 1 करोड, कैसे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, तो यह है बच्चों, 1,00, 10,00, और 1 करोड का concept, अब देखो बच्चों, next concept क्या है, commerce, यह बहुत ही important concept है, और मैंने बहुत ही आसान तरीके से, अपने पूरी detail में, पिछले YouTube में बताया था, यहाँ फिर से revise करते हैं, Indian system में commerce कैसे लगाएंगे, राइट से पहला 3, फिर next 2, और उसके बाद next 2, अगर number में जरूरत है तो, यहाँ तो आगे number ही नहीं है, Indian system में commerce क्या mark करता है, thousand, lakh, और करोड, और international system में कैसे लगेंगे commas, राइट से 3, फिर राइट से 3, और क्या mark करते हैं, thousand and million, तो यहाँ पर कॉमा mark करता है, thousands, lakh and crore, और यहाँ पर mark करता है, thousand and million, अब इसको read कैसे करेंगे, unit, ten, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, यहाँ पर lakh को mark क्या है, यूंकि lakh में 2 है, ten lakh और lakh होता है, इसलिए कॉमा से differentiate करना पड़ता है, thousand और ten thousand जो है वो एक है, इसलिए कॉमा से differentiate करना पड़ता है, unit 10 100 तो वैसे भी छोटे है और वैसे भी अलग है इसलिए इन में commas की जुरुत नहीं पड़ती है तो ये क्या हो गया 45,60,281 तो ये easy हो गया कॉमा डालके इसको read कर पाना words में 45,60,281 और international system 1000 और million mark करता है उसमें million lakh की जगा और 10 million करोड की जगा होता है तो यहाँ पर ये क्या हो गया यहाँ पर देखिए million हो गया है 4 million देखो unit 10 100 और ये पूरा है 1000 और यहाँ पर फिर हो गया million तो 4 million 560,000 560,000 क्यों हो? क्योंकि ये 1000 mark किया था और यहाँ पर ये भी unit 10 100 है इसलिए 560,281 तो इस तरह से हम Indian और International System में लिखते हैं और ये चीज जो आपको वैसे भी याद होनी चाहिए पेपर में, question में हर जगा काम आएगी कि 1 million 10 lakh के बराबर है और 10 million 1 करोड के बराबर है तो जो हम Indian System में 10 lakh लिख रहे हैं वहाँ पर देखिए, यहाँ पर 10 lakh आया था यहाँ पर 1 million आया है तो यहाँ 10 lakh के साथ 1 million है और अगर यहाँ पर करोड हो जाएगा तो यहाँ पर 10 million हो जाएगा तो इस तरह से यह concept बहुत important है याद रखने के लिए तो बच्चों, उमीद है आपको सारे concept फिर से समझ आ गे होंगे मैंने revise करा दिये हैं इनकी detail अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो मेरी पहली YouTube देख सकते हैं आपको और अच्छे से clear हो जाएगा अगर कोई भी question है query है, doubt है तो आप comment box में लिख सकते हैं मैं उसका reply करूंगी, thank you very much